असलाम अलेकुम आज के अडिटोरियल इंडियन डिसिंफॉर्मेशन को लेकर मैं आपके साथ आजे रहो यह बिसिकली इस बारे में है कि इंडिया जो है लोगों के माइंड को कंट्रोल करने के लिए जो वलत इंफॉर्मेशन पहलाता है जिसे तजाद पैदा चलें से प्रमोटिंग डिसिंफॉर्मेशन इसमें एक वर्ड है स्टार्टलिंग इसका मतलब होता है कि बहुत ज़्यादा हिरान कर देने वाली बाद यह चौकाते नहीं तो यह कह रहे हैं कि एक काफी तबील इन्वेस्टिगेशन जो कि 15 years long इन्वेस्टिगेशन है यॉरोपियन कि उसने लोगों को चौका दिया हिरान कर दिया है अपनी फाइंडिंग से इंडियन नेटवर्क के बारे में कि वह किस तरीके से डिसिंफॉर्मेशन को प्रोमोट कर रहे हैं अकॉर्डिंग तो यू डिसिंफो लैब दमिशन ऑफ दिस ग्रोप इस तू डिस्क्रेटिट न यू न की वरट है गार्न यू का मतलब है यॉर्प्यों यूणियन ओर दिस इन्फो लैप जो इनका इंस्टिटाउम से झाहते हैं करिए इसको 찾아कत है है और दूसरा जो इसमें हे एक डिस क्रांटिट इसा का मतलब है किसी की डिस्वप्रमेश मो इसे फिफ्र करने को पहुचाने आद उसमें चाया भी है लेकिन इस्पेशनी पाकिस्तान है इस लॉंग टर्म अब्जेक्टिव गेव स्क्रेडेंस तुदा तर्म फिफ्ट जनरेशन वार्फेर एस एक एम्पेन एम्प्रोर्स प्रो इंडिया सेंटिमेंट वाइल पुशिंग एंटी पाकिसन सेंटिमेंट अक्रॉस वर्ल्ड बाय मैनिप्लेटिंग दा मीडिया इस से फिफ्ट जनरेशन वार्फ जो है उसके उपर हमें बलीफ होता जा रहे तस्ट होता जा रहे है कि यह बात सही है और आगे बात जो लिखी है उसका मतलब है कि इंडिया यह डिस इंफॉर्मेशन इसलिए फ्यला रहा है कि दुनिया में प्रो इंडियन सेंटिमेंट जो य यह एंटी पाकिस्टन सेंटिमेंट्स दुनिया में इंट्रोड्यूस करवा रहा है विद्ध डूवल गोल इसकी डिस इंफॉर्मिशन पहलाने से इसकी दो काम हो जाएंगे कौन से टू कॉंसोलिडेट इंडिया इस पावर इसमें वर्ड है कॉंसोलिडेट का मतलब है कि मज दूनिया में और दूसरा जो इनका गोल हो है एंट डेमिज देरेप्यूटिशन ऑफ अदर कंट्रीज अभी खुद पावर्फिल कैसे दिखेंगे यह दूसरे ममालिक को डिशॉनर करके खुद को एक अच्छा कंट्री साबित करना चाह रहा है इंड इंडियन इंटरनेशनल इंस्टिटूशन इंस्टिशन सच एस यू एंड यू एंच्छ टेलिजिंटली का मतलब है कि ऐसा शो करवाना कि हम आपे साथ हैं तो इंडिया जो है वो काफी अर्शे से काम करें डिस इंफरमेशन का 2005 से लेकिन वो शो ऐसा कर वा रहा है कि हम भी डिस हैं वो मुत्ताइद हैं और हमदर्दी हासिल करें यू से और यून से और यूर्पेन यूनियन से और यूनाइट नेशन से इन और तो अचीव दिस दन नेटवर्क क्रेटिट एंजियोस थेंग टैंक्स और फेग नियूस मीडिया आउटलेट्स तू इंफ्लूइंस जा य इसके लिए यह चीव करने के लिए इनको कुछ चीज़ें दरकार हैं जिसके लिए उन्होंने सबसे पहले एक चीज़ की कि एंजियोस बनाई नॉन गवर्मेंटल और दूसरी चीज थिंग टैंक्स थिंग टैंक्स का मतलब होता है कि यह गवर्मेंट के साथ कुछ लोग हो तो यह तीन चीज़ें उन्होंने तयार की हैं डिसिंफर्मेशन पहलाने के लिए दूसरे कंट्रीज के लिए नेटवर्क एवन डिपैकेज़ेंड डिस्मिनिट्स डिस्मिनिट्स का मतलब है को खबर हो उसको बुरी तरीके से पहला देना न्यूस थ्रू दा इंडियन वा तो वह तब्दील करता है और दुनिया में जोना बुरी तरीके से पहला देता है जैसे कितनी बड़ी बात और कितनी सची बात है और इनकी इंडियन जो एक एजनसी न्यूस एजनसी एन इसके जरीए और दुनिया में बाकी 97 कंट्रीज ऐसे हैं जो इस इंफ्रमेशन को इंटिटी एंड यूज्ट 750 फेक मीडिया आउटलेट्स टू पुश एट्स प्रोपगेंडा तो है तो है रांकुन तोर पे इन्होंने एक डेट प्रोफेसर उसकी आइडिन्टिटी यूज की री सेलेक्टेड का मतलब है मरने के बाद दुबारा जिन्दा होना या रिवा कि इस नहीं कि किसी का नाम ना है और फिर अपना प्रोपगेंड़ चलाया कि पाकिस्तान और चाइना वगएरा इस साथ जो इनके मुखालिफ ममालिक है वो सारे घलत है दे शेयर वालियम ऑफ इंफ्रमेशन रिवीड अबाउट इस नेटवर्क इस एस्टाउंडिंग शेय बहुत क्या है एस्टाउंडिंग है यानि कि बहुत ज्यादा है रान कोने सर्प्राइजिंग है और यॉरोपियन ग्रॉप हैस कोशेंड अगेंस्ट दा एट्रिब्यूटिंग नेटवर्क एंड इट्स एक्टिविटीज तो इंडियन इंटेलिजेंस इजिस डेफिनेटि अगेंस्ट एट्रिब्यूटिंग नेटवर्क को मनसूब करने से किसके खिलाफ अगेंस्ट मतलब खिलाफ इसके खिलाफ एक्टिविटीज तो इंडियन इंटेलिजेंस एजन्सी यानिके यॉरपियन यूनियन को यह वां किया गया है इस इनफ्रमेशन के लिहाद से कि ज अगर इंटेलिजेंस इजन्सी नहीं तो फिर यह इंडियन गॉवर्मेंट पर क्वेस्टन मार्क है कि उन्हें बताना चाहिए कि फिर कौन है इसके इंफ्रमिशन के पीछे आफ्टर ओल एट्स प्रो इंडिया एंटी पाकिसान इस टैंस एस वेल एज इस केर्फिल कंस्ट्रक्टेड फिक न्यूज माशीनरी इस बेनिफिटिंग दे इंडियन गॉवर्मेंट एंड इस एस्पाइरेशन्स ओफ डॉमिनेंट इंडिया नरेटिफ इस टैंस इसमें शWर्ट है यẹ इसका मतलब है मौकफ और और एक वड़ है एस्पाइरेशनस इस पाइरेशनंस का मतलब होता है किसी चीज के खौाहिश होना या बहुत ज्यादा आर्दू होना तो यह सारी चीज़ है यह एक फेट नіूस मशीनरी की तरीके से बन गाने जैन के नियूस चैन के dominant India narrative dominant का मतलब होता है कि rule करने कर रूल करना किसी के उपर तो इनकी जो खुआइश है कि इंडिया पूरी दुनिया पर रूल करें super power बने तो बस इसके लिए इन्होंने fake news machine भी बनाई हुई है the international community must praise its voice and demand and explanation from new Delhi about this group जो इंटरनेशनल कम्यूनिटीज हैं उनको अपनी आवाज बिलंद करनी चाहिए और इसे पूछना चाहिए एक्स्प्रेंशन मांगनी चाहिए यह देली गुरूप के बारे में विच कंटिन्यूस टू ऑप्रेट डेस्पाइड बिंग इसका मतलब होता है कि उसके बावजूद तो लास्ट टाइम जो फर्स टाइम जो यह लास्ट एर में एक्सपोज हुए थे उसके बाद भी बजाए इसको बंद किया जाता यह और इन्होंने कंटिन्यू रखा अपना सच प्रोपागेंडा इस डेंजरेस एंड हैस फार रीच इसका मतलब है कि जदे लोगों तक बात पहुचना जिसका असर जस्याद हो तो इसका मतलब है जो यह प्रोपागेंटा हो रहे हैंикे डिसिन्फिर्म document कि यह काफी डेंजरेस जो खराब जिबाराप रिजल्ट्स बो काफी लोगों को करेंगे दे नेटवर्क अटेम्ट तू क्रिएट आ नेगेटिव इंप्रेशन ऑफ पाकिस्तान तू फेग न्यूस बिट्रेश आ सेनेस्टर केंपेंड विच इस बिगिनिंग तू डिफाइन दे कॉन्फिलिक्ट ऑफ आर टाइम्स सेनेस्टर का मतलब होता है कि एक काम जो पहले से पता हो कि उसके असराद जो हैं वो सही नहीं निकलें तो यह नेटवर्क की जो अटेम्ट है पाकिस्तान का नेगेटिव इंप्रेशन दालने की पूरी दुनिया पर फेग नियूस के जरिए तो इसका रिजल्ट जो है वह बह सब्सक्राइब की इस बात की इस बात का इसास दिला रही है कि जब ख़बर आये कोई तो उसकी सोर्स देखे कि वह कहां से आ रही है कि वह एक ऑथेंटिक सोर्स है या नहीं है इस प्रिंसिपल इस की टू प्रिवेंटिंग पीपल फ्रॉम बिइंग मैने प्लेटिटिट का भी उपर वर्ट पड़ा के एक तरीके से हुकुमत करना उनके जो सोच है उनकी थिंकिंग के वह बदल देना इस्पेशली ऑन सूशल मीडिया तो यह जब सोर्स वगरा देखन पनिश सच एक्टर्स फू इंटेंशनली इंगेज इन डिस इंफॉर्मेशन एंड अब्यूस इंटरनेशनल इंस्टिटूशन इस्टैलर इस्टैलर मतलब है बहुत ज्यादा वंडरफुल बहुत अच्छा काम जो होता है तो इनकी जो एक आउटस्रेंडिंग इंवेस्ट इंटिगेशन जो की है यू डिस इंफो लैब ने यह एक वेकप कॉल है इंडिया के लिए जो के ऐसे एक्टर्स को पनिश करें सजा दे जो अपनी मर्जी से इंगेज होते हैं या पैसे लेके इंगेज होते हैं डिस इंफॉर्मेशन में और इंटरनेशनल इंस्टिटूश दे गिरें खुदा आफेस